Hello guys, welcome to live Shiksha tube. दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए हैं PRACTICE SET नंबर टेन, जो हमने RAILWAY GROUP D के प्रीवियस PAPER से इसमें QUESTION डाले हैं। दोस्तों इसके अंदर हमने पच्चीस QUESTION इंक्लूड किए हैं और आप सभी को मैं बताना चाहूँगा कि ये QUESTION बार बार रिपीट होते हैं। जैसे ये आरआरसी में भी आए हुए हैं, RAILWAY GROUP D में भी आए हुए हैं और इसके साथ साथ एसएससी में भी इससे काफ़ी QUESTION पूछे गए हैं। तो बेहद IMPORTANT QUESTION है। इसके साथ मैं आप सभी को धन्यवाद देना चाहूँगा कि आज हमारे चैनल ने बत्तीस सौ सब्सक्राइबर पार कर चुके हैं हम, जो कि हमने अठारह दिन में ये प्रोसेस किए। तो आप सभी का धन्यवाद। दोस्तों मैं आपको एक सूचना देना चाहूँगा कि हम सुबह छः से आठ के बीच में जो जीके और जीएस का PAPER या PRACTICE SET डालते हैं, उसके साथ साथ हमने शाम को छः से आठ के बीच में एक मैथ्स का या रीजनिंग का PRACTICE SET डालना शुरू कर दिया है। तो आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे जो रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है उस बटन को दबा दीजिए ताकि सुबह और शाम को आपको एक PRACTICE SET मिल सके। अब चलिए हम शुरू करते हैं। Question number first, indomitable spirit पुस्तक के लेखक कौन है? हमारे पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए है झुम्पा लहरी, ऑप्शन बी है खुशवंत सिंह, ऑप्शन सी है राजमोहन गांधी और ऑप्शन डी है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। दोस्तों जो इसके राइटर हैं, लेखक हैं, उनके बारे में मैं कुछ हिंट देना चाहूँगा और उनके बारे में कुछ बताना चाहूँगा मैं आपको, आपका ANSWER आपको समझ आ जाएगा। दोस्तों जो इंडोमिटेबल स्पिरिट है, इस बुक के अंदर इन्होंने अपने आइडियाज़, अपनी थॉट्स को इंक्लूड किया है। और दोस्तों ये जो जिन्होंने लिखा है वो एक वैज्ञानिक मतलब साइंटिस्ट रह चुके हैं, ये एक बहुत बड़े अध्यापक रह चुके हैं, इसके साथ साथ हमारे देश के प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं। तो दोस्तों इसका ANSWER आप सभी जान चुके होंगे, ये है doctor A P J Abdul Kalam. So हमारा ऑप्शन हुआ option D, doctor A P J Abdul Kalam. Question number second में चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक एंजाइम है? हमारे पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए है ग्लूकागोन, ऑप्शन बी है इंसुलिन, ऑप्शन सी सोमेट्रोपिन और ऑप्शन डी है ट्रिप्सिन। दोस्तों ग्लूकागोन, इंसुलिन और सोमेट्रोपिन ये तीनों ही हार्मोन है। सो हमारा ऑप्शन रहेगा ऑप्शन डी ट्रिप्सिन। एक बात और बताना चाहूँगा, जो सोमेट्रोपिन है इसको याद रखिएगा, सोमेट्रोपिन ग्रोथ हार्मोन है जो लंबाई वगैरह बढ़ाने में हमारी मदद करता है। इसके ऊपर सोमेट्रोपिन पे एसएससी में शायद QUESTION आ चुका है। तो इसका ANSWER रहेगा option D trypsin. Question number third में चलते हैं।
मल्ला पेरियार बांध कहाँ स्थित है? हमारे पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए है तमिलनाडु, ऑप्शन बी है पश्चिम बंगाल, ऑप्शन सी है केरल और ऑप्शन डी है कर्नाटका। दोस्तों मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि आपके जो भी क्वेश्चन सही होते हैं उसको एक मार्क्स दे दीजिए और जो गलत होता है उसको जीरो मार्क्स दे दीजिए, सो that आपको लास्ट में पता चल जाएगा कि आपकी तैयारी कितनी है और आप कौन सी कैटेगरी में बिलोंग करते हैं। तो हमारे पास इसका आंसर रहेगा दोस्तों केरला। और जो मल्ला पेरियार बांध है वो पेरियार नदी है, उसके ऊपर बहुत बड़ा बांध बनाया गया है। तो मल्ला पेरियार बांध केरला में स्थित है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर में चलते हैं। कबीर किसके शिष्य थे? हमारे पास ऑप्शन है, option A Ramanuj, option B Ramanand, option C Shankaracharya और ऑप्शन डी चैतन्य। दोस्तों आपको हिंट के तौर में मैं बताना चाहूँगा, कबीर जिनके शिष्य थे वो एक बहुत बड़े कवि मतलब पोइट रह चुके हैं और उन्होंने काफ़ी पोइट्रियाँ लिखी हैं। तो इसका आंसर होगा option B Ramanand. Question number fifth में चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वह एकमात्र सांप है जो अपना घोंसला बनाता है? दोस्तों ये काफ़ी बार एग्जाम्स में आ चुका है, तो याद रखिएगा इसके आंसर। ऑप्शन देखते हैं हम। ऑप्शन ए है वाइपर, ऑप्शन बी कैरेत, ऑप्शन सी अजगर और ऑप्शन डी है नागराज मतलब किंग कोबरा। दोस्तों इसका आंसर होगा option D Nagraj, king cobra. और इसके साथ मैं बताना चाहूँगा जो अजगर है वो पाइथन फैमिली से बिलोंग करता है। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स में चलते हैं। निम्नलिखित में से किस खनिज में ऑक्सीजन की उपस्थिति नहीं रहती? मतलब उस खनिज के अंदर बिल्कुल भी ऑक्सीजन की उपस्थिति नहीं रहती है। हमारे पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए है सिलिकेट, ऑप्शन बी रहेगा कार्बोनेट, ऑप्शन सी है पाइराइट और ऑप्शन डी रहेगा इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इस टाइप का अगर क्वेश्चन आए और आपको सोल्यूशन नहीं पता है तो मैं आपको बहुत बार बता चुका हूं कि रियल लाइफ में लेके सोचा करो और सेकंड है कि ऑप्शन से आंसर दिया करो। जैसे सिलिकेट और कार्बोनेट है, इसके अंदर ऑक्सीजन की मात्रा रहती है, तो हमारा ऑप्शन ए की बचा पाइराइट। तो अगर आप तुक्का भी मारोगे तो वो भी सही हो सकता है। क्वेश्चन नंबर इसका आंसर रहेगा ऑप्शन सी पायराइट। अब क्वेश्चन नंबर सेवन में चलते हैं। चांद बीबी ने कहाँ शासन किया था? हमारे पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए है अहमदनगर, ऑप्शन बी है बीजापुर, ऑप्शन सी रहेगा गोंडवाना, ऑप्शन डी है वारंगल। दोस्तों ये बहुत कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन है, वैसे बहुत इजी क्वेश्चन है, बट इस क्वेश्चन पे बहुत से तर्क दिए हुए हैं और ये आर आर सी में इंक्लूड किया गया था।
तो मैं इसके बारे में बताना चाहूँगा, चांद बीबी थी जो एक महिला, मुस्लिम महिला थी और उसने अकबर के सामने युद्ध किया था और उसको उसने अहमदनगर और बीजापुर दोनों को ही सुरक्षित किया था अकबर के शासन से, मुगल शासन से। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन ए अहमदनगर। दोस्तों अब आप सोच रहे होंगे कि इसका बीजापुर क्यों नहीं हुआ, तो अगर ऐसी सिचुएशन आए तो इसमें अहमदनगर रखना है, और अगर अपने पास दोनों में से एक ऑप्शन आए तो बीजापुर या अहमदनगर। अब क्वेश्चन नंबर एट में चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी पागल कुत्ते के काटने से होती है? हमारे पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए है हाइड्रोसिप्टिसीमिया, ऑप्शन बी है हाइड्रोफोबिया, ऑप्शन सी है हाइड्रोसिफिटेस और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों कुत्ते के काटने से होने वाली बीमारी हाइड्रोसिफिटस होती है, मतलब ऑप्शन रहेगा ऑप्शन सी। इसके साथ मैं आपको एक बात बताता हूँ, आप जो भी क्वेश्चन मैं बताता हूँ उसको रियल लाइफ में लेके देखिए देखिए कीजिए। और इसके साथ अब जब आप बाहर जाएंगे तो कुत्ते को देखते ही आपको ये समझ में आना चाहिए, आपके माइंड में आना चाहिए कि इससे अगर ये काट लेगा तो बीमारी कौन सी होगी। इस टाइप से आप क्वेश्चन याद रखिए। बेहद सिंपल सा ये कॉन्सेप्ट है और जो लोग टॉपर्स होते हैं वो इसी टाइप का कॉन्सेप्ट अपनाते हैं। अब क्वेश्चन नंबर नाइन में चलते हैं। पशुओं की ग्रीष्मकालीन निंद्रा के तथ्य को कहते हैं। हमारे पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए है हाइब्रेशन, ऑप्शन बी है एस्टिवेशन, ऑप्शन सी रहेगा सोल्वेशन और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर होगा ऑप्शन बी एस्टिवेशन। मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ, हाइब्रेशन है हाइबरनेशन, मतलब ऑप्शन ए, इस पे काफ़ी क्वेश्चन आ चुके हैं। ये क्या होता है दोस्तों, जब पशु डिप्रेशन में चला जाता है उसको हाइबरनेशन कहते हैं। जब ये अपना कोई पशु डिप्रेशन में चला जाता है तो उसकी हृदय की गति तेज हो जाती है। इस टाइप को इसको कैसे भी घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर टेन में चलते हैं। एच यू एफ पद का अर्थ है, ये आर्थिक शास्त्र से लिया हुआ है। हमारे पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए है Hindu undivided family, option B है Hindu unified family, option C है हाईली अर्बनाइज्ड फैमिली और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका आंसर होगा option A Hindu undivided family. अब आपको मैं बताता हूं इसके बारे में। एच यू एफ है वो टैक्स पेयर के लिए बनाया गया है, जो अपन टैक्स पे करते हैं उनके लिए। अब इसमें एच यू एफ मतलब इसको हिंदू अनडिवाइड फैमिली क्यों कहते हैं मैं बताता हूँ। हिंदू का मतलब आप समझ चुके होंगे कि जो हिंदू धर्म में है। अब अनडिवाइड मतलब जिन लोगों ने अपनी संपत्ति है वो अपने पुत्रों में, पुत्रियों में या किन्हीं में डिवाइड नहीं किए, मतलब उसका tax payer only one person है, उसको हिंदू अनडिवाइड फैमिली में H U F tax payer में इंक्लूड किया गया है।
तो ये QUESTION याद रखिएगा, काफी बार पूछा जाता है। QUESTION नंबर इलेवन में चलते हैं। खाना बनाते समय किस विटामिन के नष्ट होने की संभावना रहती है? हमारे पास ऑप्शन है, option A vitamin A, option B vitamin B, option C है विटामिन सी और ऑप्शन डी रहेगा विटामिन डी। तो दोस्तों इसका आंसर होगा ऑप्शन सी विटामिन सी। अब दोस्तों मैं आपको एक बात बताता हूँ, जब आपकी मम्मी या आ, अगर आप बाहर रहते हो तो खाना खाते टाइम आपको याद आना चाहिए कि जब खाना बना रहे बना रहा है वो आदमी, उस टाइम विटामिन सी नष्ट हो सकता है। इस टाइप से आप याद रखिए, याद रहेगा। इसके साथ मैं आपको बताना चाहूँगा, एक दिन बैठ के दो तीन घंटे लगेंगे, विटामिन ए से लेकर जितने भी विटामिन है उनके बारे में लिख लीजिए कि इससे क्या होता है, इससे क्या होता है, और उसको अपने पेन PAPER पे उतार के अपने रूम में चिपका लीजिए और जाते आते देखिए। दोस्तों जनरल साइंस को कभी भी छोटा पार्ट समझ के या जनरल समझ के मत छोड़िएगा, क्योंकि इससे पच्चीस से तीस QUESTION आएंगे और सबसे ज़्यादा गलत QUESTION हम जनरल साइंस के करके आते हैं, क्योंकि हम सोचते हैं हम सोल्व कर लेंगे। अब QUESTION नंबर ट्वेल्व में चलते हैं। विजयनगर साम्राज्य पर सबसे पहले किस राजवंश का शासन था? हमारे पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए है होयसल, ऑप्शन बी रहेगा संगम, ऑप्शन सी है सालुआ और ऑप्शन डी रहेगा आपका तुलुआ। दोस्तों इसका आंसर रहेगा ऑप्शन बी संगम। अब मैं आपको एक बात और बताता हूं, जो QUESTION सही हो रहे हैं उनके एक नंबर इंक्लूड कर लीजिए, टोटल करेंगे लास्ट में, ठीक है। और उसके बाद जब टोटल हो जाए आपका, इतने आंसर सही हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में डालिए कि सर मेरे इतने आंसर आए हैं और आज इतना दिन है। दोस्तों आप देखिए हमारे वीडियो पे कुछ सब्सक्राइबर हमारे ऐसे हैं जो लोग डेली सोल्व करते हैं और उनकी प्रोग्रेस देखिए आप, ठीक है। तो कमेंट करना मत भूलिएगा। अब चलते हैं QUESTION नंबर थर्टीन में। किसके शासनकाल में सांची स्तूप का निर्माण हुआ? हमारे पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए है अशोक के, ऑप्शन बी है हर्षवर्धन के, ऑप्शन सी है कनिष्क के और ऑप्शन डी है समुद्रगुप्त के। दोस्तों अशोक के शासनकाल में सांची स्तूप का निर्माण हुआ था। अब मैं इसके पीछे हमारा आंसर रहेगा ऑप्शन ए अशोक। अब सम्राट अशोक जो सांची का स्तूप है इसके पीछे की एक छोटी सी स्टोरी बता देता हूँ, उस स्टोरी के माध्यम से आपको याद रहेगा। सबसे पहले मैं बताता हूँ कि अशोक है, उनकी शादी हुई थी वो सांची में हुई हुई है। सांची एक छोटा सा गांव है और कस्बा मान लो, इसके अंदर सांची के अंदर आ, मतलब अशोक की शादी हुई थी और इसका निर्माण अशोक की बीवी मतलब सम्राट अशोक की बीवी ने बीवी मतलब उसकी वाइफ ने करवाया था। और इसकी सांची के स्तूप से काफ़ी QUESTION बनते हैं, तो इसकी पूरी स्टोरी नेट पे दी हुई है, इसके इतिहास के बारे में पढ़िएगा। अब QUESTION नंबर फोर्टीन में चलते हैं।
भारत में विधवा पुनर्विवाह है के कानून को सुदृढ़ता प्रदान करने वाले पहले व्यक्ति थे। इसमें पूछा हुआ है पहले व्यक्ति, तो हमारे पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए है पंडित रमाबाई, ऑप्शन बी ईश्वरचंद विद्यासागर और ऑप्शन सी रहेगा महर्षि कर्वे और ऑप्शन डी है राजा राम मोहन राय। दोस्तों ईश्वरचंद विद्यासागर जिन्होंने विधवा पुनर्विवाह के कानून को बढ़ावा दिया था और आज हम सब जानते हैं ये लीगल है, तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन बी ईश्वरचंद विद्यासागर। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में चलते हैं। किसके द्वारा जापानी इंसेफेलाइटिस फैलता है? हमारे पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए प्रदूषित जल, ऑप्शन बी वायु, ऑप्शन सी कुत्ते के काटने से, ऑप्शन डी है मच्छर। दोस्तों पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जापानी इंसेफेलाइटिस होता क्या है। दोस्तों ये जो दिमाग के अंदर अपन कई बार बोलते हैं ना बुखार चढ़ गई, और जो दिमाग की बुखार होती है उसको जापानी इंसेफेलाइटिस बोलते हैं। इसके साथ अपन जो ब्रेन स्वेलिंग है इसको भी जापानी इंसेफेलाइटिस बोलते हैं। तो ये दोस्तों मच्छर के काटने से होती है, याद रखिएगा। ये क्वेश्चन एस एस सी में भी आया हुआ है, R R D R R B group D में भी आया हुआ है। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन डी मच्छर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में चलते हैं। ए आई सी टी ई का विस्तृत रूप क्या है? जो लोग टेक्निकल यूनिवर्सिटी से बीटेक या बीई वगैरह किए हुए हैं वो जानते होंगे कि ए आई सी टी ई क्या है। हमारे पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए है All India Council for Technical Education, option B है All India Centre for Technical Education, option C है All India Centre for Training Education और ऑप्शन डी है नन, मतलब इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ए आई सी टी का फुल फॉर्म ये होगा All India Council for Technical Education. दोस्तों मैं आपको दो तीन क्वेश्चन इससे रिलेटेड और बता देता हूँ। ए आई सी टी का निर्माण हुआ था उन्नीस सौ पैंतालीस में, याद रखिएगा। और ये ए आई सी टी ई है जो टेक्निकल यूनिवर्सिटीज़, टेक्निकल एजुकेशन, मतलब टेक्निकल जो शिक्षा है, तकनीकी शिक्षा, उसको बढ़ावा देने के लिए बनाई गई थी और इसी का फलस्वरूप आज इंडिया इतना आगे टेक्नोलॉजी में विकसित हुआ है। तो ए आई सी टी ई के बारे में काफ़ी बार पूछा जाता है, तो याद रखिएगा। अब क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में लेके चलता हूँ। नागार्जुन अभिलेख से किसके बारे में जानकारियां मिलती है? हमारे पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए है जैन धर्म के बारे में, ऑप्शन बी है बौद्ध धर्म के बारे में, ऑप्शन सी है ब्राह्मणवाद के बारे में और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों नागार्जुन अभिलेख से हमें बौद्ध धर्म के बारे में जानकारियां मिलती है। अब क्वेश्चन नंबर अठारह में लेके चलता हूँ।
भारत के किस राज्य में सियालकुची वस्त्र उद्योग स्थित है? हमारे पास ऑप्शन है option A Karnataka, option B Jammu Kashmir, option C Assam, option D Meghalaya. दोस्तों जो गुवाहाटी गवर्नमेंट है वो सुयालकुची वस्त्र उद्योग पे विशेष ध्यान देती है, तो इसका आंसर होगा option C Assam. Question number nineteen में चलते हैं। बैक्टीरिया के द्वारा नाइट्रोजन यौगिक में परिवर्तित करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? हमारे पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए है नाइट्रोजनीकरण, ऑप्शन बी है निषेचन और ऑप्शन सी रहेगा नाइट्रोजन स्थिरीकरण और ऑप्शन डी है नन, मतलब इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसको बोलते हैं नाइट्रोजनीकरण। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में चलते हैं। भारत के जुड़े फेलिक्स किस खेल के प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं? दोस्तों फेलिक्स के बारे में आपने काफ़ी बार न्यूज़ में सुना होगा, तो इसका ऑप्शन बताइएगा। ऑप्शन ए है फुटबॉल, ऑप्शन बी है हॉकी, ऑप्शन सी है तैराकी और ऑप्शन डी है बैडमिंटन। दोस्तों इस टाइप का अगर क्वेश्चन आपको नहीं आता है उसका आंसर, तो तुक्का मारने के लिए सबसे अच्छा तरीका बताता हूँ, ऑप्शन के थ्रू आंसर मिलाइए। तो इसमें फुटबॉल नहीं हो सकता, तैराकी नहीं हो सकता, बैडमिंटन नहीं हो सकता, और हमारे पास ऑप्शन बचा हॉकी, तो इसका आंसर रहेगा option D B hockey. Question number twenty one में चलते हैं। अंतरिक्ष प्रक्षेपण सुविधा से परिपूर्ण बेकोनूर अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? ये काफ़ी बार क्वेश्चन आ चुका है, तो इसको याद रखिएगा। ऑप्शन है, ऑप्शन ए है रूस, ऑप्शन बी है कजाकिस्तान, ऑप्शन सी पाकिस्तान और ऑप्शन डी है अमेरिका। दोस्तों बेकोनूर अंतरिक्ष केंद्र कजाकिस्तान में स्थित है, तो इसका आंसर होगा option B Kazakhstan. Question number twenty two में लेके चलता हूं। अलमाटी बांध कहाँ है? दोस्तों अलमाटी बांध है जो कृष्णा नदी पे स्थित है। अब आपको ध्यान में रखना है कि कृष्णा नदी कहाँ है, इसका आंसर मिल जाएगा आपको। हमारे पास ऑप्शन है, option A Rajasthan, option B Uttarakhand, option C Karnataka और ऑप्शन डी रहेगा झारखंड। तो दोस्तों इसका आंसर होगा ऑप्शन सी कर्नाटक। अलमाटी बांध है जो कर्नाटक में स्थित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड में चलते हैं, तेईस नंबर क्वेश्चन में, निम्नलिखित में से कौन सी शर्त भारतीय नागरिकता प्राप्त करने के लिए आवश्यक नहीं है? देखिएगा ये बहुत बार आ चुका है। इसके ऑप्शन है, ऑप्शन ए है जन्म, ऑप्शन बी है धनोपार्जन और ऑप्शन सी है उत्तराधिकारी, ऑप्शन डी है स्वाभाविकरण। दोस्तों धनोपार्जन है जिसकी जरूरत नहीं होती आपको भारतीय नागरिकता के लिए, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी धनोपार्जन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में चलते हैं।
भारत में पुर्तगाली शासन की आधारशिला किसने रखी थी? हमारे पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए है Vasco da Gama, option B है सेंट थॉमस, ऑप्शन सी है था बा, बार्थोलोमेव डायस और ऑप्शन डी है एल्फांसो डी एल्बुकर्क। तो इसका आंसर रहेगा option D Alfonso de Albuquerque. दोस्तों मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि मेरे कुछ स्टूडेंट हैं जिन लोगों को ये याद ही नहीं रहता कि किसने क्या किया था, कब किसका शासन चला था, कौन सी सन में चला था। तो हम एक छोटी सी ट्रिक अपनाते हैं, उस ट्रिक को मैं आपको समझाता हूँ कि आपको कैसे क्या करना है। तो दोस्तों आपको करना क्या होगा कि जो शुरुआत से लिखिए कि शुरुआत कहाँ हुई थी शासन की, मनुष्य के जन्म से लिखिए कि पहले इसका शासन आया, फिर अकबर का आया, फिर उसका हुमायूं का आया, फिर इसका आया, फिर इसका आया और फिर इसका आ गया, और उसके साथ साथ सन लिख लीजिए। अब पूरी हिस्ट्री पढ़ लेंगे ना आप, उसके बाद क्या होगा, आप इसको एक अपने रूम के किसी कोने में चिपका लीजिए पेज के ऊपर और उसको सुबह से शाम देखिए। मैं आपसे वादा करता हूँ कि चार दिन के अंदर अंदर आपको सब के सब डिटेल के साथ पता होगा कि इसके साथ क्या हुआ। और मैं आपको एक और सलाह देता हूँ, जब भी भी अपने फ्रेंड्स के साथ बैठें तो गप्पे और किसी दूसरे की चुगलियों करने में टाइम वेस्ट मत कीजिए करें। आप उस टाइम को कन्वर्सेशन में बदलिए कि मेरे को हिस्ट्री, आपको कोई R A S I A S की तैयारी करने वाला बंदा या रहता है आसपास, तो उसके पास जाइए और उसको पूछिए कि यार हिस्ट्री के बारे में बता तू, हमें शुरुआत से बता कि क्या कहाँ से शुरू हुआ था। आप उससे समझेंगे तो यकीन मानिएगा आपको पूरा याद हो जाएगा और उस बंदे की भी PRACTICE होगी। तो आप उसके बाद क्या कीजिए कि दूसरे स्टूडेंट्स को बताइए, तो धीरे धीरे आपका भी तैयार हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में चलता हूँ। ध्वनि तरंगों की आवृत्ति को व्यक्त किया जा सकता है। हमारे पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए सेकंड में, ऑप्शन बी चक्र में मतलब साइकिल में, ऑप्शन सी है साइकिल पर सेकंड में, ऑप्शन डी है मीटर पर सेकंड में। तो दोस्तों इसका आंसर रहेगा option D metre per second. तो दोस्तों ये थे हमारे वो पच्चीस क्वेश्चन जो बहुत IMPORTANT है और काफ़ी बार पूछे जाते हैं। अब मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आपके जितने भी मार्क्स आए हों, चाहे वो पाँच आए, चाहे चार आए या दो आए, आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए, सो that आपका इम्प्रूवमेंट होगा। जब आगे वाला वीडियो देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा आज आपके कितने मार्क्स आए हुए हैं। धीरे धीरे आपका इम्प्रूवमेंट होगा। कुछ स्टूडेंट हमारे लगातार कमेंट कर रहे हैं और मैं देख रहा हूं कि उनमें कुछ स्टूडेंट हैं जिनका डेली डेली के डेली इम्प्रूवमेंट हो रहा है। दोस्तों शर्माने की कोई बात नहीं है, शर्म आपको तब आनी चाहिए जब आपके मार्क्स कम आते हैं या आप इस एग्ज़ाम्स में क्लियर नहीं कर पाते हैं। मैं आपको एक और बात बताना चाहूँगा, कुछ लोग अफवाह फैला रहे हैं कि RAILWAY GROUP D का एग्ज़ाम नहीं होगा, ये कुछ नहीं होगा। आपको बस और बस सिर्फ और सिर्फ आपको एग्ज़ाम पे कंसंट्रेट करना है और बातों में मत जाइए। धन्यवाद दोस्तों। लाइव शिक्षा ट्यूब को ये जो नीचे बटन दिया हुआ है सब्सक्राइब का, इस पर क्लिक कर लीजिए ताकि हम जब भी आपके लिए वीडियो डालें तो आपको तुरंत मिल सके। धन्यवाद।